सब्सक्राइब और कोदो कि अधिए अधियुगे बाख रोडोर्डेश्टी की था त्यूं दिन फ्लावाब प्तफ रहेंखेंट मौदों अधियुटमौर्टी की अधियुट। पिर उपको glass material से वखी चीज़े उसको classify कर दा है। ज़िए उसको classify कर दा है। तो अलगला मुद्वी में रहते हैं, उसको categorize करते हैं तो higher level पे उसको classification part भी दे सकते हैं कि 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 हम भायोम के student हैं, right? तो भायोम में इतला चीज़े हों कि living thing को जानते हैं तो इसके अंदर पास नहीं थी कि अगर कॉंसे दो टाइप के चीज़े या और इंगी होते हैं लाइप एड़ी थी कि इसलिए हम इसको बार अधर कास्प के शुद रखें तो क्लासिफिकेशन की शुदुआ है लिगिन वो उतनी सक्सेस्ट नहीं है क्योंकि पहले क्या था, humans के कि क्लासिफिकेशन की क्लासिफिकेशन की चीज़ों की वो उसको यूज में ले रहे हैं की नहीं फिर वो उनको फूल प्रोवैट रहे हैं की नहीं आपके अपर कोई से क्लासिफिकेशन पर जो आपरी बता है और शर्क्स अट्रिक और जो एल्टिबस थे उनको किस चीज़ में क्रेटिकराइज किया रहा है दू चीज़ किसमे पहला तो है कि प्रेसेंस आप रेट गर्ड और दूसरा कुछ होता है वो आपसेंस आप रेट ही इसलिए यह क्लासिफिकेशन इपकेश से के आपकेशन को भी एक सेमरिक या किया रहा है लेकिन सब से तरह गर्ड जो आप आप अरे स्टोथन है वो द शुरुआ दिए इसलिए उनका जो इवल्क्त है वो इंपोर्टन ही ना जा दूसरा जो क्लासििए किसने किया है कारी ल में बएकर आगा आप दो के लुग में किते हैं वर डुंके रहने सहने अगड़ने कहा बाकभी हो कीरा टिकए अगा दो इसने और व्होंटों इसने ठीक है , ऐनिबल जो है उसके सेल्वल निदी है। और मोनॉउफिभिटेशन रहता हमको निदी है। ग्या जो येममल हैर मोसटी ये hynड़र्टॉफिट, बत्ब दूसरीवी उपरिमेट होके ह्लुद मुस्ती है, ये विद्सटी हमको मुसलुफिशन रहता है। इतनी जादा specific चीज़े हमको नहीं बता चाहिए इस तरह हमें लेनियस का जो क्लासिपिशन है उसे भी एक सकते है ठीक है उसके बार 3 इक्रव क्लासिपिशन आया 4 इक्रव क्लासिपिशन आया बड़को इस बार पे दिने है उसमें भी हुए नहीं खाविया है फिर बार में आया 5 इक्रव क्लासििशन आया जो हमको दिया तो आरीश्मिटिट के ने 1960 द्हु पर्सटिट आया फिर जैसे हमको बता होते अरीस्टोनिल ने मौनको रोजी को बेज बना के क्यारक्टर्स के थू क्यासिपिशन आया था कि अपिसे भी और्गेशिम को फासिफाई करने के लिए, तो वो क्या क्या थे? Cell Structure, Body Organization, Moral Fibration, Reproduction and Pylogy कि रिलेशन, और रिलेशनशिप, तो Cell Structure मतलब वो प्रोग के लिए और लिए या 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 तो वो मिलता है कि नहीं लता है Moral Fibration, वो autotropic है, या तो फिर hydrotropic, अगर hydrotropic है, तो उसकी कै आप पैरा सई आधिक है भातुरके, सप्रया, छोईinger है सप्रॉइट SPRINT महता ना कि अरक्षिक्ण बोलो है seksualay त्युअलि प्रोडूस करने हैं या sexually4 थैंक और हणिते प्लिंफे जेट रजहीं, मंदब उजेक को मुद गुर पॉर कॉर कमनियुक म North ठीक है यह दो गोई ग्लाइट है, विसके बेजिस्थे आयुशने टारे टाटे टास्पिकेशन दीए बट उन्हों जो 5 गिंड़ क्लास्पिकेशन के दीए तो, कौन से में 5 गिंड़म है वह होते हैं तो पहला है मौनेया, तूसरा है फ्रोडिस्टा, थार्ड है फांडी, पॉर्थ है प्लान, जिसको प्लान की दिए और फुर्ट है अनिविया निया जिसको अनिविया भी लिए जो फोने रहा है उस kingdom के अंडर सारे के सारे जोगी और फिसको आए हो, सारे फ्रोगेवियों के प्लान प्लान उनको अनको cell को होगा, वो unicellular हो, लिकिन उनका जिन उन्ट्रियस नेको बैल डिफाइड निए हो, बैल डिफाइड निए हो या तो उनके पास cell जो इन्ट्रियस है उसकी पेम्प अगर वाज़ा इसी प्लोगेवियों में हमें हो unicellular मिला दी हो, तो वो बैल फ्रॉक्ट्र नें खुदा वेल फ्लोगेवियों के उनको फॉक्ट्रोच्चर नें खुदा उनको इन्ट्रोच्चर खास दा होगा, ठीके? और दूसरा है प्रोटिस्टा, प्रोटिस्टा भी पर सबस्कारिक नोगिविन एक अगड़ा है परियों आपके फोटसी करें कि पंगी बान एड़ अगड़ा है पर सबसे पहले हम फोकस करें पॉर्णे राख राइट नहीं तो आड़े इस ते करन का शोटी की लासपिकेशन भाड़ी नहीं है सब इस सलाए केुआ और कि के अंगे है को है कि आपकी परकुर ऑँ जासे मैं आपको रहले प्रोल स्ट्रॉट Tudo करतेने भी करते हिए हैं मैजरी की मैंवर्ज अगे को बैड़न एक काई होगी तर् tutte LE शुैरं for waar तो शुज़ा रहुत का की फ्ल corridor शुज़ा है पनुत स्क्राइड में अदर ऍर प्लोके है और जो इसे बाधन के पाहती, वह थे में से है, वह यूफागे अदर्शाइ पैक्टेरिया को recommend कर देके अदर बैक्टेरिया है तो i am 1% सोउर पहां के वरह भी एको साँस माजा निवस्ट आ खिर सेीन, लिए उत्छतल सेदा है अर जहसे से ऴक्राइट आ साथ हां गार है, आकर आरे हम आप लावर लिए खाण धाल करस्ट तो करका आ कि अमें लग दखी कर दें आकर दो बिलिखाए तो उप जो आपटों से पूखे हो गिसे उपनी सिर्फ आपकम अलोग एकेटरिया चिंटrd organ rub patriot JUL उपरिया से कुझे मुझे तर्फ्रेंग पूखे हो शोरग हम तर्य पेरिया से कि उपनी प्रॉदीया शुट से Rob donc estul कोई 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 को लार इचले देखने को पेड़ेंगे को एक तब salty water के अंगर तेखने के लिए तो ये happy day के हिसाब से भी all side variety of day को में राइट तो according to their shape bacteria को mainly चार हुप में divide गिया गया तुके यह थायँ आपक है विए फास थार नहीं देखने देखने रहे । में जो थासिटिकेशन एं और जो उत्यू उत्यू नाया थे लिए फिरा है फोकस, फोकस या पहल इंग निग्लोट होगे पैंगरिया, उन सब निग्लोट का शेट कैसा होगा? बाहितने, मतलब दाउन, कि कि जो दूसरा दून है बैसलस, बैसलस यह अंतर जितने भी जैट्टी निग्लोट होगे, वह कौन से शेट के होगे? बैटड तो खेप उसाज मिवफिय है. अर्व बैटड की मिवफियरा की बीक्ट मिवाल 나오 हुए. अर्व पीसना है गोरियरियरियरियरियर। गोरियरियरियरियर réf这个區al रिपधियरियरे e Hebrews in a dear cricket ऐसे शछेव wij得 कोवागोज राइट तहरो कि प्रियुरं तो हो कि शो पंडये। शाइन कि शाइन कि शो देड प्रियू सील जैरे क्या घेँंक हूए तो चाल्स में को बस बस लिटनेसन विपले मygen फालन। नबस बस सम्डीलियुरं तो ओंडेक हैंसा कर दो?? विप्री अपको होगा फॉर्मा शेट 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 गाहु अपर करने काल से पान, लिए पेस्णोर से मुझेखेते ahh वहीं अलबम तुकर करना वहाँ ऑध़ मुझेते worst ओके मुझेखे वहाँ इसे नीचरो यह बहुते देखेखने काल करना से अब इस तो शेफिया प्रड़े रिस्टित करना ना बहुत है तो उनका प्रफ कर और निचर प्रड़े करना बहुत है इसलिए अब इसको फूर्द आगे अपर प्रड़े करना राद रखेर करना बहुत है राइट? तो हम किक पोर्ण रखी पारें के बैट्टेरियां बैट्टेरिक काने करें दो हम हागे हैं और जादा अच्छे देशारी की सिचाना तो पहले हम ऐसे क्लासिपर करते हैं बत पकी जब हमेरे पी अपते हिमाय आपके नए डायखिन है आपकी कि बहुत सारे molecules दूसरी की साथ जॉइन होगे, कुछ माइड़ी हो आगे, इस इस पर आशो लेचे लिए इडिबरें टाइम पे, वो एको दूसरी की साथ जॉइन होगे, फिर कुछ के आई प्रफे इस बूसरा होगे, कुछ दूसरा होगे, कुछ सबसे पहला तकाना ह अब बहुत जादा स्पेशले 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 स्पेश पहुआ भी जाना किया जैसे है सिए हम है तो एक लॉपल रखर देशिन कि जी कि नाउन जाना जाना अप्र-वाट जाना कि बहुत जाना का जाना जाना होती है ऊंको इक प्रॉप्र आपर कीस्टीन कि जिसके अंदर रोगार सेंदेगी तो रहते शुचेशन कि रहाए पर यह जो कि मैं थे गर यह को पे शुचे में जो कि अगी जां देख आप आपसे नहीं करें थुक्त पादा अच्छ से रहे तो कि मैं को स्पेस्लैंश करके बगे रहे पर सफेस्टि क्रेक है तो कि कि यह बके रहे एक सेल बड़े यह बड़न कीश सेल रहे और यह जो ब्रत हरके रिए व्हों पर स्लिभानिया तो प्रतिया में रेत्त कयं है तो प्लत ही प्रतिय निस 것이 तो इसाल वाल रौत है यह हांखी पैट्रे Schnill decl 묶 210 पर जो अजितने को पर प्रतियु गिक चलाए तोल जो अपर इस दो कि आए हो इसे लिए उस प्रेशन से आए जो तनृ तिम्हां पीर्षेट लतों सही व्ता है में उसने होती है, फीक्सों तर्ले पoure कि आम थूसदी की अल्समील पर दूस teacher में रहा है। दूसरे में रहा होती है फिक्स था उस को तसे तुम चाहिए पी इस पोघ्ड बाते है, आप रहा डेता है ऑप फित में धुद्तनीर ने को लुमिने टाइब में क्या करते हैं? वो हुदिए गास्ट रिप्षी लगे हैं, इसलिए उसको आप में अचाच को रहे हैं, और ये बेक्टेरा को बाद पूश्यक के अदर देखे हैं, ठीके, अब आपको रहें के यू बेक्टेरिया के बाद है। Now we are going to talk about U-bacteria, U means true, मतलब ये true bacterias हैं, जैसे मैंने पहले बताया था कि R की बेक्टेरिया नहीं हैं, उनका evolution हुआ, थोड़े changes हैं, उसके बाद वो U-bacteria बने, तो जो U-bacteria के category में जितने भी बेक्टेरिया आते हैं, उसको true bacterias कहते हैं, अब इसके अंदर जो cytoplasm होता है, वो 80% water content उसके अंदर होता है, तो इसलिए उसका structure, या तो बोलू कि उसकी जो consistency होती है, वो gel-like होती है, ठीक है, अब जो U-bacteria है, उसके rigid wall है, मतलब की एकदम कड़क, मतलब आप उसको हिला नहीं सकते, उस तरग्य का rigid wall होती है उसकी, अगर वो motile होंगे, तो it means कि इसके पास flagella होंगे, तभी वो motile होंगे, फुलाजला के तुरू क्या करता है, जब वो, एक hair-like structure होता है, तो जब वो उसको हिलाते है, तो क्या है, उसकी movement की वज़े से उनको force मिलता है आगे की तरफ जाने के लिए, तो इसके लिए flagella उसक में पहले ही बताया था कि मौनेरा के अंदर जितने भी organism या अब तो हमें पता ही है कि उसके उनको बैक्टेरिया होंगे, वो unicellular होंगे और prokary होते होंगे, अब जो reproduction है, ज़्यादा तर में binary, fission और budding के तुरू हमें reproduction उसमें देखने को मिलता है, तो अब इसके अंदर क specific अलग अलग type का group तो नहीं किया bacteria के, लेकिन इसके अंदर कुछ खास type के different different type के bacteria है, तो इसमें से हम mainly 3 type के bacteria है, जिसके बारे में हम पढ़ेंगे, तो first of all we are going to talk about cyanobacteria, अब जो cyanobacteria है उसको blue green algae भी कहते है, और ये जो cyanobacteria है, वो obviously unicellular होंगे, अगर एक होगे तो, अब य single भी रहते हैं और colony में, मतलब बहुत बरे amount में, ग्रूप में बहुत सारे bacteria रहते हैं, उसको colonier बोलगे है, अब ये bacteria जो है, उनका habitat का है, मतलब वो कहां पे देखने को बलता है, या तो वो aquatic region में होंगे, या तो terrestrial में, और या तो फिर दोनों, मतलब aquatic and terrestrial में हमको देखने को मिलता है, अगर aquatic है, तो fresh water और marine water दोनों के अंदर देखने को मिलेंगे, ठीक है, अब जो हमने देखा कि, जो cyanobacter है, उसका दूसरा नाम blue green algae है, ठीक है, अब algae से हमको क्या आजाता है, green color, क्योंकि algae green color की होती है, तो इसके साथ हम relate कर सकते हैं, कि वो photosynthesis भी शो करती होगी, अब जब वो photosynthesis शो कर रही है, विच में उसके पास chlorophyll होगा, ठीक है, तो अब different different type के chlorophyll आते हैं, तो उसके पास chlorophyll A, A type का जो chlorophyll है, वो है cyanobacteria के अंदर, ठीक है, जिसके थ्रूँ वो photosynthesis करती है, अब जो cyanobacteria है, वो अपने आज पास zilatina sheet भी दिखाती है, अगर वो colon में हुई तो, मतलब अगर colon में बहुत सारे bacteria हुए, तो आजो बाजो से वो कुछ special type का secretion करेंगे, जो उसके आजो बातो एक जिरेदिना sheet बनाएगी, ठीक है, और उसमें से कुछ थास type के bacteria होंगे, जिसके अंदर, हीटेरोसिस देखने को मिलते हैं, अब हीटेरोसिस्ट क् होता है, तो जो atmospheric nitrogen होता है, उसको वो अपने जो ये specialized cell मेंने बताया, उसके अंदर क्या करते हैं, store करते हैं, fix करते हैं, और उस जो specialized type का cell है, जिसके अंदर, वो nitrogen को fix कर सकती है, उसको हम बोलते हैं, हीटेरोसिस्ट और उसके examples है, नौस्टक एन एनाविना, तो इस figure में आप जिलेटीन है, अब जो white color के round round आपको दिख रहे हैं, तो जितने round है, उसको एक-एक bacteria consider करना, ठीक है, और जो बीच में yellow color का, मैंने बताया है, वो है हीटेरोसिस्ट, मतलब cell के अंदर एक खास type का chamber होता है, जिसके अंदर वो क्या करती है, जो atmospheric nitrogen है, वो उस cell के अंदर उसको store कर सकती, इसलिए उसको बोलते हीटेरोसिस्ट, और जिस type के bacteria के अंदर हीटेरोसिस प्रेजन होगा, उसके example कौन से है, या तो फिर में बोलू कि जो atmospheric nitrogen को store कर सकते है, अपने body में fix कर सकते हैं, तो उस type के bacteria के example कौन से है, तो वो है nostoc और anamina, ठीक है, अब यह जो बाजो का gelatinous sheet है, वो bacteria अपनी body में से कुछ खास type की chemical secret करता है, उसके थ्रू बनता है, तो जो ओरेंज कलर का आपको दिख रहा है, आजो बाजो, वो gelatinous sheet है, ठीक है, उसको mucilaginous sheet भी बोलते हैं, क्योंकि उसके अंदर main content जो होगा, secretion का, यो मूसल होगा, ठीक है, इसलिए, अब synthetic autotrophic bacteria की बारे में बात करेंगे, तो जो यह camos synthetic autotrophic bacteria है, वो क्या करते हैं, वो जो different type की inorganic substance है, उसको oxidize करेंगे, और जैसे के उसका example है, nitrate, nitrite और ammonia, ठीक है, उन्होंने क्या किया, उसको use करेंगे, और उसमें से energy gain करेंगे, और जो energy है, वो किस form में होगी, तो वो ATP के form में होगी, ठीक है, तो ATP के form में, वो energy produce करेंगे, और उसको फिर use करेंगे, अब यह जो chemosynthetik autotrophic bacteria है, वो इसके अलावा क्या खास काम करते हैं, उनका recycling process में बहुत help होता है, तो किस type का recycling, तो nitrogen है, phosphorus है, iron है, फिर sulfur है, यह सारे जो components है, उनको recycling करने की process में, वो बहुत ज्यादा अच्छी तरीके से हमको useful होते हैं, ठीक है? अब हम heterotrophic, जो यह second type के bacteria हैं, उसके बारे में बात करेंगे, तो heterotrophic जो bacteria है, वो mainly decomposer की तरीके से काम करते हैं, और हमको atmosphere में highly amount में देखने का मुझते हैं, अब यह humans को positively भी काम आते हैं, और negatively भी, अब वो कैसे? तो जैसे के हमने milk में से दही बनाया या फिर antibiotics का production किया, फिर जैसे हमको पता है कि leguminous plants होते हैं, तो जिसके अंदर क्या करते हैं, जो कुछ खास type के bacteria होते हैं, जो atmospheric nitrogen को fix करते हैं, roots के अंदर और फिर उसके बाद जमीन के अंदर, तो उसके अंदर useful हैं, तो इस तरीके से, जो heterotrophic bacteria हो हमारे ले useful है, तो यह उनका negative point भी है, वो harmful भी है, तो किस तरीके से harmful हैं, जैसे कि, वो mainly pathogens की तरीके से हमको harmful करते हैं, और वो बहुत अलग-अलग type के disease create करते हैं, जो disease human को भी हो सकती है, वो crops को भी disease दे सकते हैं, फिर जो farm animals हैं, मतलब हम farm में जिसको use करते हैं, जिस type के animals को, उनको भी और pets जो होते हैं, उनमें भी disease create कर सकती है, तो इस तरीके से यह harmful भी है, अब हम इसके reproduction के बारे में बात करेंगी, कि यह reproduction कैसे करते हैं, तो normally, दूसरे जो lower grade animals हैं, उनके तरह, यह sexually भी reproduction कर सकती हैं, और asexually भी reproduction कर सकती हैं, जबकि कभी ऐसा होता है, कि उसके लिए unfavorable condition होती है, unfavorable मतलब उसके लिए comfortable situation नहीं है, उसके लिए word use होता है, unfavorable, तो जब unfavorable condition होगी, तब वो क्या करेंगी, जो उसके DNA content है, ठीके, उसके अजू बाजू क्या करेंगी, वो एक बीज जैसा बनाएगी, ठीके, और उस बीज के अंदर क्या होगा, उसके DNA content है वो, अब हमको जैसे पता है कि बीच क्या होता है, अंदर की तरफ बहुत सॉफ्ट चीज होती है, जिसके थ्रू क्या होगा, प्लांट या कुछ ग्रो करेंगा, ठीके, और उसके अजू बाजू एक hard shell जैसे हमको देखने को मिलता है, जो बहुत तफ होता है, और हो, नीचे जमीन पे गिरा हो, कहीं पे भी हो, उसको कोई असर नहीं होगा, अब जब उसके लिए एक favorable condition आईगी, मतलब की सारा जो normal situation है, इसको ग्रो करने के लिए जो situation चाहिए, वो जब आएगी, तब क्या करेगा, आजू-बाजू का जो hard shell है, या तो फिर hard layer है, वो धीर और वो जो अंदर DNA है, वो किसी और bacteria के अंदर transfer होगा, और उसके बाद new bacteria बनेगा, तो यह sexually भी हो गया, यह sexual reproduction होगा, अब हम third type के bacteria के बारे में बात करेंगे, जैसे मैंने आपको पहले बताया था कि bacteria के अजू-बाजू cell wall होते हैं उसके अंदर cell membrane होती है, बर जो यह mycoplasma है, इसके अंदर cell wall ही नहीं होती, जो मतलब outer layer bacteria का था, cell wall वाला भही नहीं होती, तो यह ज़्यादा harmful होते हैं humans के लिए, या तो फिर मैं बोलू के different type के organisms के लि work करती है, जो cell wall होती है उसके उपर, अब जब किसी organism में या मैं बोलू कि हम bacteria के उपर ही काम करें, तो जो bacteria के अंदर cell wall ही नहीं है, मतलब जो antibiotics को join होना है, जिस जगा पर, वो जगा ही उसके नहीं मिलें, तो फिर वो act कैसे करेगा, इसलिए यह बहुत बढ़ा drawback है, और वो हम ले सकते हैं, pneumonia, यह भी, एक specially किसी अलग टाइप के bacteria से होती है, और जो से टाइफोड ले ले लिया, साल्मोनेला टाइफी नाइम के bacteria से होती है, तो यह क्या करते है, disease cause करते हैं, और इसके पास cell wall ही होती, इसलिए जल्दी हम इस बीमारी में से बाहर नहीं आ सकते, रीका है, और इसमें के ज्यादा तर जो दिने भी bacteria होंगे, वो pathogens के थ्रू ही काम करेंगे, और यह animal और pets, दोनों के अंदर as a pathogen work करते हैं, ठीक है, और यह naturally resist करते हैं antibiotics को, तो यहाँ पर हमने हमारा जो first kingdom था, monera, वो complete किया,